वेलकम और स्वागत है आप सभी का। और हम बात कर रहे हैं मध्यप्रदेश पटवारी 2023 के लिए क्वेश्चन पेपर है सामान्य हिंदी का, और जिसका कि 15 मार्च को पेपर होना है। और इसमें पटवारी के एग्ज़ाम के साथ साथ अन्य पोस्ट भी हैं। तो देखते हैं हमारा जो पहला सवाल है। पहला सवाल है कि इसमें, इस वाक्य में किसको परिभाषित किया गया है। इसमें किसी उक्ति, वाक्य, सूक्ति, कहावत, लोकोक्ति आदि के अर्थ को विस्तार से प्रस्तुत किया जाता है। चार विकल्प है, व्याख्या, निबंध, भावार्थ, पल्लवन। तो यहाँ पे सही विकल्प नंबर चार हो जाएगा पल्लवन की। पल्लवन में किसी उक्ति, वाक्य, सूक्ति, कहावत, लोकोक्ति आदि के अर्थ को विस्तार से प्रस्तुत किया जाता है, पल्लवन कहलाता है। ठीक है, तो ये पल्लवन की परिभाषा हो गई। और आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड कि अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनना, इस मुहावरे का सही अर्थ बताओ। तो स्वयं अपनी प्रशंसा करना, यानी खुद अपनी प्रशंसा करना, अपने मुँह मियाँ मिट्ठू बनना होता है। तो इसका सही विकल्प नंबर दो हो जाएगा, स्वयं अपनी प्रशंसा करना। और क्वेश्चन नंबर थर्ड है कि दुर्बोध का विलोम शब्द कौन सा है। दुर्बोध का सुबोध होता है, तो सही विकल्प नंबर तीन हो जाएगा। ठीक है, दुर्बोध का सुबोध होगा, ध्यान दीजिएगा। तो सही विकल्प नंबर तीन। और क्वेश्चन नंबर चार है कि उड़ती चिड़िया पहचानना, इस मुहावरे का सही अर्थ बताओ। तो उड़ती चिड़िया पहचानने का जो मुहावरा है, इसका सही अर्थ होता है रहस्य की बात को दूर से जान लेना। तो सही विकल्प यहाँ पे है नंबर तीन हो जाएगा कि रहस्य की बात दूर से जान लेना। और क्वेश्चन नंबर पाँचवा है कि उसने अनेकों ग्रंथ लिखे, इस वाक्य का शुद्ध रूप क्या होगा। तो अनेक जो है ये बहुवचन के लिए प्रयुक्त किया जाता है, तो अनेकों नहीं होगा। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा कि उसने अनेक ग्रंथ लिखे। तो यहाँ पे सही विकल्प नंबर दो हो जाएगा, उसने अनेक ग्रंथ, सॉरी नंबर वन हो जाएगा, उसने अनेक ग्रंथ लिखे। और क्वेश्चन नंबर छठवां है, उसने संतोष का सांस ली, वाक्य का शुद्ध रूप क्या होगा। तो वाक्य का जो शुद्ध रूप होगा, उसने संतोष की सांस ली, तो सही विकल्प नंबर चार हो जाएगा, उसने संतोष की सांस ली। और क्वेश्चन नंबर सातवां है कि मुझे बहुत आनंद आती है, वाक्य का शुद्ध रूप क्या होगा। चार विकल्प हैं। पहला है मुझे ढेर सारा आनंद आता है, हमें बहुत आनंद आता है, मुझे बहुत आनंद आते हैं, मुझे बहुत आनंद आता है। तो सही विकल्प नंबर चार हो जाएगा, मुझे बहुत आनंद आता है। और क्वेश्चन नंबर आठवां है, अश्लील का विलोम शब्द कौन सा है, नैतिक, श्लील, शालीन या सील। तो सही विकल्प हो जाएगा नंबर दो, श्लील। और क्वेश्चन नंबर नौवां है कि मीडिया मीमांसा पत्रिका कहाँ से प्रकाशित होती है? तो मीडिया मीमांसा पत्रिका जो है ये भोपाल शहर से प्रकाशित होती है, तो सही विकल्प नंबर तीन हो जाए, सॉरी नंबर एक हो जाएगा भोपाल। और क्वेश्चन नंबर दसवां है कि नि उपसर्ग से बना शब्द कौन सा है? निराकार, निरंकार, निदर्शन या नीच। तो सही विकल्प यहाँ पे नंबर तीन हो जाएगा निदर्शन, क्योंकि निराकार जो है ये निधन आकार, ये विसर्ग संधि है, ठीक है। तो सही विकल्प यहाँ पे नंबर तीन हो जाएगा निदर्शन। और चौथा ग्यारहवां क्वेश्चन है कि नाभिकीय भौतिकी पारिभाषिक शब्द किस क्षेत्र में बोला जाता है? प्रशासन में नहीं, विज्ञान में बोला जाता है, विज्ञान का ही है ये, तो सही विकल्प नंबर दो हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर बारहवां है कि निम्नलिखित पंक्तियों में कौन सा अलंकार है? माली आवत देखकर कलियन करी पुकार, फूले फूले चुन लिए काल ही हमारी बार। तो ये अन्योक्ति अलंकार है, तो सही विकल्प यहाँ पे नंबर तीन हो जाएगा, अन्योक्ति अलंकार। और क्वेश्चन नंबर तेरहवां है कि निम्नलिखित पंक्तियों में कौन सा छंद है? श्री रामचंद्र कृपालु भजमन हरण भव दारुणम, और नौकंज लोजन कंच मुख कर कंज पद करुण कंजारुणम। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा हरिगीतिका छंद का उदाहरण है ये, तो सही विकल्प नंबर एक हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर चौदहवा है, इसमें भी छंद के बारे में पूछा है कि रेमन हरि भज विषय तजी सजी सतसंगति रैनु दिन रैन दिनु, और काटो भव के फंद को और न को राम बिनु। तो ये असल में उल्लाला छंद है, तो सही विकल्प नंबर दो हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर पंद्रहवा है, और क्वेश्चन नंबर पंद्रहवा है कि निम्नलिखित पंक्तियों में निहित अलंकार का नाम बताओ। अलंकार बताना है, कौन द्वार पर, क्वेश्चन मार्क, राधे मैं हरि, क्या वानर का काम यह, अतिशयोक्ति अलंकार, समासोक्ति अलंकार, अन्योक्ति या वक्रोक्ति। तो सही विकल्प यहाँ पे नंबर चार हो जाएगा, ये वक्रोक्ति अलंकार है। और वक्रोक्ति अलंकार की थोड़ी सी हम बात कर लें अगर, तो यह शब्द अलंकार होता है। इसके अलावा इसमें जो है जो प्रत्यक्ष अर्थ होता है उसके अलावा दूसरा अर्थ निकलता है, उसे वक्रोक्ति अलंकार कहा जाता है, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर सोलहवां है कि जलज और जलद का क्या अर्थ है? तो जलद यानी क्या, जलज जो होता है ये कमल को कहा जाता है, और जलद जिससे पानी आता है बादल को कहा जाता है। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा कमल और बादल, यानी कि विकल्प दो। और क्वेश्चन नंबर सत्रहवां है, साधारण वाक्य से संयुक्त वाक्य बनाना है, कुमुद आकर चली गई। तो क्वेश्चन है कि साधारण वाक्य से संयुक्त वाक्य हमको बनाना है, कुमुद आकर चली गई। और तो कुमुद आते ही चली गई, ये नहीं होगा। आई कुमुद और चली गई, ये भी नहीं होगा। कुमुद आई और चली गई, तो ये होगा सही विकल्प नंबर तीन। और क्वेश्चन नंबर अठारह है कि समूह का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? अखिल, समवाय, सकल या समव। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा समूह का पर्यायवाची समवाय होता है, तो सही विकल्प नंबर दो हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, समरलोक पत्रिका पत्रिका जो है ये कहाँ से प्रकाशित होती है? तो ये भी भोपाल से होती है, सही विकल्प नंबर एक हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर बीस है कि जो सत्र शब्द है या सेशन, ये परिभाषिक शब्द किस क्षेत्र में बोला जाता है? तो सेशन जो होता है ये शिक्षा में बोला जाता है कि, तो सही विकल्प नंबर तीन हो जाएगा, शिक्षा। और क्वेश्चन नंबर इक्कीस है, सवा और सबा का क्या अर्थ है? तो सवा जो होता है एक का चौथाई होता है और सबा जो होता है, जो होती है चलिए उस सुबह की हवा को कहा जाता है। तो सही विकल्प नंबर दो हो जाएगा, एक का चौथाई और सुबह का, सुबह की हवा, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर बाईस है, संक्षेपण करते समय ध्यान रखना चाहिए कि संक्षेपण यानी कि चीज़ों को छोटा करना, शॉर्ट फॉर्म में लिखना, कि वे अपने शब्दों में ही किया जाए, वे अर्थों में ही किया जाए, वे दूसरों के शब्दों में ही किया जाए, वो बहुत शब्दों में ही किया जाए। तो सही विकल्प नंबर एक होगा, वे अपने शब्दों में ही किया जाए। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री है कि समस्त का पर्यायवाची शब्द क्या होगा? समास्त, अखिल, निखिल या सामग्र। तो यहाँ पे सही विकल्प होगा नंबर तीन, निखिल। और क्वेश्चन नंबर चौबीस है कि अंकुरब को खड़ी बोली में क्या कहते हैं? अंकुरित होना, अकरना, नीचे गिरना या अंगड़ाई लेना। तो सही विकल्प हो जाएगा नंबर एक, अंकुरित होना। और क्वेश्चन नंबर पच्चीस जो है वह है कि अगान को, अघान को खड़ी बोली में क्या कहते हैं? जिसने भोजन कर लिया हो, जिसका पेट भरा हो, जिसका पेट बड़ा हो या जो भोजन से असंतुष्ट हो। तो अघान यानी खाना जिसका पेट भर चुका होता है उसको बोलते हैं अघा गया है, या टूरा जो है मतलब ये दाऊ अघा गया है ऐसे बोलते हैं खड़ी बोली में। तो अघान का मतलब होता है जिसका पेट भरा हो। सही विकल्प नंबर दो हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, वन वन युग्म का नाम बताओ। तो ये असल में पुनरुक्त युग्म है, यानी कि दोनों शब्दों का एक साथ पुनरुक्ति हुआ है, तो सही विकल्प हो जाएगा नंबर दो, पुनरुक्त युग्म। और क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, सही मुहावरों का प्रयोग करें।
कितना टाइम लगेगा?
क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन है, सही मुहावरों, मुहावरे का प्रयोग करना है यहाँ पे कि आजकल तुम रिक्त स्थान हो गए हो, बहुत बड़े अक्ल के दुश्मन, बड़े महान या जाने दुश्मन। तो सही विकल्प होगा यहाँ पे, मुहावरे की बात हो रही है तो अक्ल के दुश्मन हो गए हो, यानी कि सही विकल्प नंबर दो। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, संक्षेपण में रिक्त स्थान का पूरा ध्यान रखना चाहिए। तारगम्यता और क्रमबद्धता, तारतम्यता और श्रृंखलाबद्धता, तारतम्यता और उपलब्धता, तन्मयता और श्रृंखलाबद्धता। तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पे नंबर दो कि संक्षेपण में तारतम्यता और श्रृंखलाबद्धता का पूरा ध्यान रखना चाहिए। तो सही विकल्प नंबर दो। और क्वेश्चन नंबर उनतीस है कि मिश्र वाक्य को साधारण वाक्य में बदलो। कथन है कि जो व्यक्ति देश के लिए मर मिटता है वही सच्चा देशभक्त होता है। और चार विकल्प है इसमें। पहला है कि देश के लिए मर मिटने वाला व्यक्ति सच्चा देशभक्त होता है। और दूसरा है कि देश के लिए मर मिटने वाला व्यक्ति, इसमें बड़ा व्यक्ति में बड़ी ई की मात्रा है, सच्चा देशभक्त होता है, तो ये नहीं होगा। और नंबर तीन है कि देश के लिए मर मिटने वाला व्यक्ति सच्चा देशभक्त होता है। और चौथा है देश के लिए मर मिटने वाला व्यक्ति सच्चा देशभक्त होता है, तो चौथा भी नहीं है। और पहला है कि देश के लिए मर मिटाने वाला, तो पहला भी नहीं है, तो सही विकल्प हो जाएगा नंबर तीन, देश के लिए मर मिटने वाला व्यक्ति सच्चा देशभक्त होता है। और क्वेश्चन नंबर थर्टी है, घन का क्या अर्थ है? बादाल, घना, घंटा नहीं होगा क्योंकि बादाल तो होता नहीं है। काला, घना, बड़ा हथौड़ा, ये भी नहीं होगा। बादल, बादल होगा। घना, घना होगा, बिखरा हुआ नहीं होता है, तो ये भी नहीं। सही विकल्प नंबर चार हो जाएगा, बादल, घना, बड़ा हथौड़ा। सही विकल्प घन का जो अर्थ है वो नंबर चार है, बादल, घना, बड़ा हथौड़ा। और question number thirty five, thirty one है कि संयुक्त वाक्य को सरल, सरल वाक्य में बदलो। अतिथि आए और कार्यक्रम शुरू हुआ। पहला कथन है कि जैसे ही अतिथि आए कार्यक्रम शुरू हुआ, ये नहीं होगा। और नंबर दो है कि अतिथि के आते ही कार्यक्रम शुरू हुआ, सही विकल्प नंबर दो हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर थर्टी टू है कि गगन को चूमने वाले में कौन सा समास है? तो गगन के चूमने वाले को गगनचुंबी कहा जाता है और इसमें जो समास है वो तत्पुरुष समास होता है, तो सही विकल्प नंबर चार हो जाएगा, तत्पुरुष समास। और क्वेश्चन नंबर पैंतीस है कि यह मात्रिक अर्धसम छंद है और इसके विषम चरणों में यानी कि पहले और तीसरे चरणों में पंद्रह पंद्रह, जबकि सम चरणों में यानी कि दूसरे और चौथे में तेरह तेरह मात्राएं होती हैं। तुक जो होती हैं सम चरणों में होती है। ये कौन सा छंद है? हरिगीतिका, उल्लाला, रोला या गीतिका? तो सही विकल्प हो जाएगा नंबर दो, उल्लाला छंद की ये परिभाषा है या उल्लाला छंद में ऐसा होता है, तो सही विकल्प नंबर दो। और क्वेश्चन नंबर चौंतीस है कि लोक राशि गति अति भूनभ साथ साथ ही रहते, लघु गुरु गहकर हाथ अंत।
रिक्त स्थान कहते क्या कहते हैं? हरिगीतिका, उल्लाला, रोला या गीतिका? तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पे नंबर चार, गीतिका छंद कहलाता है। और क्वेश्चन नंबर पैंतीस है कि वह समास जिसमें उत्तर पद प्रधान हो, यानी कि सेकंड पद, और पूर्व पद और उत्तर पद में उपमान, उपमेय अथवा विशेषण विशेष का संबंध हो, वह कर्मधारय समास कहलाता है। यानी कि वह कौन सा समास कहलाता है? तो वह कर्मधारय समास कहलाता है। सही विकल्प नंबर एक हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स है कि जिस समास का उत्तर पद प्रधान हो और पूर्व पद गौण हो, यानी कि जो सेकंड पद हो वो प्रधान हो और जो पहला पद हो वो गौण हो, सेकेंडरी हो, उसे क्या कहते हैं? कर्मधारय, अवयवी, द्विगु या तत्पुरुष समास। तो सही विकल्प हो जाएगा नंबर फोर, तत्पुरुष समास कहा जाता है, क्योंकि इसमें समास का जो उत्तर पद है वो प्रधान होता है। तो सही विकल्प छत्तीस का नंबर फोर। और क्वेश्चन नंबर सैंतीस है, सही विकल्प बताओ। भाषा वाचिक ध्वनि संकेत है। मनुष्य अपनी घ्राणेंद्रियों की सहायता से, तो घ्राण नहीं, पहला नहीं होगा। दूसरा है मनुष्य अपनी इंद्रियों की सहायता से संकेतों, नहीं, ये भी नहीं होगा। नंबर तीन है कि मनुष्य अपनी वागिंद्रियों की सहायता से संकेतों का उच्चारण कहला करता है, तो सही विकल्प नंबर तीन हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर अड़तीस है कि जिस शब्द को सुनकर हम उसके प्रचलित और निश्चित अर्थ को तुरंत समझ लेते हैं उसे रिक्त स्थान कहते हैं। हस, हस, हास्या, हास्यास्पद रचना, अभिधा शब्द शक्ति, व्यंजना शब्द शक्ति या लक्षणा शब्द शक्ति। तो सही विकल्प हो जाएगा नंबर दो, अभिधा शब्द शक्ति की वजह से किसी भी शब्द को सुनकर हम उसके प्रचलित और निश्चित अर्थ को तुरंत समझ लेते हैं। तो सही विकल्प नंबर दो, अभिधा शब्द शक्ति। और क्वेश्चन नंबर थर्टी नाइन है, सही विकल्प बताओ। भाषा यादृच्छिक संकेत है, यादृच्छिक से तात्पर्य है क्या? दबाव डालकर बुलवाई गई नहीं, अनिच्छा से बोली गई नहीं, अनैच्छिक नहीं, ऐच्छिक हाँ। तो सही विकल्प यादृच्छिक से तात्पर्य ऐच्छिक है। सही विकल्प नंबर चार हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर चालीस है, सही विकल्प बताओ। रिक्त स्थान में विशिष्ट अर्थ की प्रतीकों के माध्यम से प्रतीति होती है, प्रतीति यानी दिखाई पड़ती है। हास्या हास्यास्पद रचना से, अभिधा शब्द शक्ति से, लक्षण शब्द शक्ति से या व्यंजना शब्द शक्ति से। तो यहाँ पे सही विकल्प हो जाएगा नंबर तीन, लक्षणा शब्द शक्ति में विशिष्ट अर्थ के विशिष्ट अर्थ के प्रतीकों के माध्यम से प्रतीति होती है। और क्वेश्चन नंबर बयालीस है, सही विकल्प बताओ। रिक्त स्थान से व्यंग्यार्थ का बोध होता है। अभिधा, शब्द शक्ति, अलंकार, लक्षणा या व्यंजना। तो सही विकल्प है कि व्यंजना शब्द शक्ति से व्यंग्यार्थ का बोध होता है, यानी कि व्यंजना शब्द शक्ति से व्यंग का बोध होता है।
और क्वेश्चन नंबर तिरालीस है कि आजकल ऐसी ऐसी इमारतें बनने लगी हैं, रिक्त स्थान है, जो आपस में बातें करती हैं, जो बहुत ऊंचे होती हैं, जो आसमान से बातें करती हैं, जो आसमान तक जाती हैं। तो सही विकल्प हो जाएगा जो आसमान से बातें करती हैं, यानी कि नंबर तीन विकल्प। और क्वेश्चन नंबर चवालीस है कि मनुजात और मनुजाद का अर्थ बताओ, यानी कि मनुष्य जात और राक्षस। तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पे नंबर तीन। और क्वेश्चन नंबर पैंतालीस है, महिष का संधि विच्छेद क्या है? महीधन ईस, महाधन ईस, महधन ईस या माहीधन ईस। तो सही विकल्प हो जाएगा नंबर एक, महीधन ईस, और ये दीर्घ स्वर संधि है। ठीक है, पैंतालीस का नंबर एक। और क्वेश्चन नंबर छियालीस है, मनोज और मनुज का अर्थ बताओ। तो मनुज यानी क्या होता है? मानव, और मनोज को कामदेव कहा जाता है। तो सही विकल्प नंबर चार हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, मत पत्र पारिभाषिक शब्द किस क्षेत्र में बोला जाता है? प्रशासन में, विज्ञान में, शिक्षा में या वाणिज्य में? तो मत पत्र जो है चुनाव से संबंधित है, और चुनाव कहाँ से संबंधित है? प्रशासन। तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पे नंबर एक। और क्वेश्चन नंबर फोर्टी एट है कि फली फूली युग्म का नाम बताओ। विलोम युग्म, पुनरुक्त युग्म, सार्थक निरर्थक युग्म या पर्याय युग्म। तो सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पे नंबर चार, पर्याय युग्म, क्योंकि फली और फूली एक दूसरे से अलग नहीं हो सकते, तो यहाँ पे सही विकल्प नंबर चार हो जाएगा। और क्वेश्चन नंबर बावन है, देख लेते हैं इसको कि राम इतना गुस्सैल है कि किसी से प्रेम से बात कर लो तो कर ले तो समझो रिक्त स्थान। नंबर वन है उल्टी गंगा बह जाए, दूसरी है उल्टी गंगा यमुना बह जाए, उल्टी सीधी गंगा बह जाए या सीधी गंगा बह जाए। तो यहाँ पे क्या होगा? ये मुहावरा है, सही विकल्प हो जाएगा यहाँ पे उल्टी गंगा बह जाए। और क्वेश्चन नंबर फिफ्टी थ्री है कि विस्तारण को रिक्त स्थान आदि भी कहा जाता है। भाव विस्तारण, भाव पल्लवन। और नंबर दो है भाव विस्तारण, भाव पल्लवन। और नंबर तीन है भाव विस्तारण, भाव पल्लवान। और नंबर चार है भाव विस्तारण, भाव पल्लवन। तो सही विकल्प होगा नंबर दो, भाव विस्तारण, भाव पल्लवन भी कहा जाता है विस्तारण को। और क्वेश्चन नंबर फिफ्टी फाइव है कि निम्न वाक्यांश वाक्यांश के लिए एक शब्द बनाओ। गुरु के समीप रहने वाला छात्र, यानी कि गुरु के समीप रहने वाले छात्र को क्या कहा जाता है? अंतर्व्यापी, अंतवासी, अंतर्वासी या अंतेवासी। तो सही विकल्प हो जाएगा नंबर चार, अंतेवासी कहा जाता है। और क्वेश्चन नंबर छप्पन और लास्ट है कि निम्न वाक्यांश के लिए एक शब्द बनाओ, मनमाना खर्च करने वाला, उसको क्या कहते हैं? अपव्ययी, अपव्ययी, अवयवी या अपव्ययी। तो सही विकल्प हो जाएगा नंबर एक, अपव्ययी। तो ये था हिंदी सामान्य ज्ञान से संबंधित कुछ प्रश्न का सेट जो आपके लिए कारगर हो। Thanks a lot. जय हिंद।